आपके फिस पे एकने हैं, पिंबल हैंकी ब्रेकाउट का इशू है, इसके तेलबावा अभी Summers आने वाली है, तो आपको Tanning का भी प्राबलम होगा, चाहें आप Male हैं चाहें आप Female हैं, कई पार ये सारी प्राबलम WEATHER CHANGE होने की वज़े से होती हैं, कई पर ये प्राप्लम हमारे स्किन के ऊपर अच्छा स्किन के रूटीन फॉलो ना करने की वज़े से भी होती है तो guys आज मैं आपके साथ में एक amazing से product कर review शेयर करूंगी जो की oily, acne, prawn skin के साथ में और इसके अलावा dry और normal to dry skin के साथ में world of work करता है So guys, welcome back to my channel, मेरा नाम है Reena और आज मैं आपके साथ में एक amazing से product कर review शेयर करूंगी जो की आता है, law organo की तरफ से और ये है इनका activated charcoal dead sea mud mask So guys, let's start with the packing first तो आप देख सकते हैं कितनी attractive सी cardboard की packing के साथ में ये product आता है और अच्छे से proper, you know, wrap होकर मुझे ये product मिला था इसके अलावा ये SLS and paraben free है and इसकी quantity जो है that is 100 gram अकर मैं बात करूं इसकी shelf life की तो ये है 24 months की यानि 2 years की आपको इसके पर shelf life मलती है इसके अलावा इसका MRP है 599 बट आउनलाइन हमेशा ये कुछ ना कुछ डिसकाउंट पे अवीलेबल रहता है तो आप चाहें इसे Amazon या Flipkart पे चेक कर सकते हैं या इसके अलावा पॉपल पे भी आप जाकर इसे चेक कर सकते हैं इसके अलावा इन्होंने यहाँ पे सारे sign mention की है कि ये जो product है ये 100% vegan ingredient के साथ में बना हूँ है cruelty free है कोई animal testing नहीं हुई है इसके अलावा acillus and paraben free है तो guys box के back side में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे काफी अच्छे अच्छी information इन्होंने यहाँ पे mention की हुई है जैसे कि ये जो activated charcoal dead sea mud mask की gently exfoliate करता है आपकी skin को dead skin आपकी skin पे से निकाल देता है impurities and pollution free रखता है आपकी skin को और endroist है organic rose poil में rose poil बहुती अच्छा काम करता है pigmentation में dark spot में और आपकी skin के ओपर you know अगर fine lines हा रहे हैं तो यह उसको भी remove करता है इसके अलावा इसके अंदर green tea के extract है जो की powerful antioxidant होता है और इसके अलावा इसके अंदर essential oil पी है तो key ingredient list नीचे दी हुई है अगर आप देखेंगे तो आपको देख जाएगी इसके अंदर properly इन्होंने mention की हुए जो ingredient यूज हुए है मैं आपको जो main main है वो पिता देती हूँ जैसे की activated charcoal powder है जो कि आपकी skin को detoxify करता है dead sea mud है, organic rose poil है green tea के extract है, basil oil है organic glycerine है जो की बहुत अच्छे से moisturize करता है और इसके लावा organic walnut oil mango butter, aloe vera के extract है इसके अंदर hyaluronic acid भी है और कुछ essential oil है तो गईस जैसे ही हम cardboard की packing को खोलते हैं तो जो actual product है वो बहुत ही जादा elegant and plastic के एक tub के अंदर आपको ये product जो है मिलता है मतलब बहुत प्यारा लग रहा था क्योंकि ये black color में मिलता है तो बहुत ही elegant मतलब packing जो थी ना इसकी बहुत ही ज़दा elegant थी तो अब मैं इसे आपको एक बार खोल की भी दिखाती हो तो गईस ये देखिए इसका जो texture है ना बहुत ही ज़दा smooth and mild है लग अगर अब भी तक आपने कोई mud mask apply किये हो कभी आपने try किये हो तो थोड़े से harsh होते है बट ये बहुत ही ज़दा smooth and fine texture के साथ में आता है तो अब जो है मैं इसे आपको अपने face के उपर apply करके तो सबसे पहले हम अपने face को जो है wash करेंगे मैं यहाँ पर यूज करेंगे हूँ LA organic का ही apple cider vinegar face wash तो guys ये जो face wash है ना oily acne वाली जो skin होती है ना उनके लिए बहुत ही ज़दा wonder work करता है हलका से ले लीजे बहुत ही थोड़ी सी quantity इसकी लगती है और you know upward direction में हलके हाथों से मसाज कीजे और उसके बाद जो है normal पानी के साथ में अपने face को wash कर लीजे wash करने के बाद आपकी skin इतनी जादा smooth हो जाती है ना तो मतलब amazing है अब हमें apply करेंगे हमारे face के उपर mask तो इसकी जो fragrance है guys वो भी बहुत जादा awesome है upward direction में इसको जो है आपको apply करना है texture बहुत जादा smooth है तो फटा-फट से apply हो जाता है और अगर मैं बात करूँ ना कितनी quantity आपके face के उपर आप इसकी लगा सकते हो तो like one tablespoon से भी थोड़ी सी common fact जो है quantities की proper लगीगी आपके एक बार के application में बहुत smooth है, बहुत fine है जब मैंने से लगाया तो हलका हलका सा कुछ थंड़क का हिसास हो रहा था और हलका सा मुझे burning sensation भी लगा बट वह बात में बिल्कुल settle down हो गया था और सबसे अच्छी बात इस mask की यह है कि यह all skin type को suit करता है यार मतलब आपकी अगर dry skin है तो भी आप इसे try कर सकते है आपकी oily skin है तो भी आप इसे try कर सकते है और अगर आपकी sensitive skin है तो भी आप इसे try कर सकते है तो पंदर से 20 मिन के लिड़क को Choose your face के उपर चोड़ना है पंदर से 20 मिन के बाफ जब आपका mask dry हो जाएगा अपने हातों को हलका सा गीला कीजिए और अप्वर्ड डारेक्शन में इसे मसाज कीजिए तो लाइक ये एक तरीके से आपके फेस के उपर mild exfoliation का काम भी करता है तो इसे हलके हातों से आपको अप्वर्ड डारेक्शन में मसाज करना है और आप देखेंगे जितने भी skin related issues होते हैं वो धीरे धीरे आपके skin पेसे कम होना शुरू हो जाएंगे तो गाईज अभी आप देख सकते हैं मेरे फेस के उपर कितना ज्यादा brightness आचुका है इस प्रोड़क्ट को यूज करने के बाज से तो वीक में थ्री टाइमस इसे जरूर एक पर ट्राइ कीजेगा तो गाईज इस प्रोड़क्ट को जो है अभी तक मैंने चार से पांच बर यूज किया है तो इन पिंपल्स को इसने अच्छे से जो है सप्रेस्ट किया और इसके अलावा सप्रेस्ट करने के साथ में मेरे फेस के पर जो यह डाग डाग स्पोर्ट से इनके दिख रहे देना इनको भी इसने लाइटन अप किया तो गाइस यह बहुत ही जादा अमेजिंग सा प्रेड़क्ट है इसको एक बार जरूर ट्राय करें और अगर आप इसे पाय करना जाते है तो इसका पर्चेस लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूगी वहां से जाके आप इसे चेक कर सकते हैं अगर आपकी